जंग का मैदान हो या फिर मैदान हो सफलता का, दोनों के अंदर यकीनन जीता जा सकता है। बस शर्त इतनी सी है कि आपकी तैयारी हो, दूसरा आपके अंदर जुनून हो। तो जंग का मैदान हो या फिर सफलता का, दोनों के अंदर जीत आपकी निश्चित है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारी क्लासेज के अंदर। जैसा कि मैंने कहा था आपको कि रीट की क्लासेज हम चलाएंगे। पिछली कक्षा के अंदर रीट का जो मनोविज्ञान का पाठ्यक्रम है, क्या-क्या बिंदु है, लेवल प्रथम और द्वितीय जो CTET के अंदर भी आते हैं, उनकी चर्चा की। आज हम विधिवत रूप से प्रारंभ करते हैं मनोविज्ञान की जो प्रथम यूनिट है, जिसका अपने नाम है बाल मनोविज्ञान, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, जो पहली यूनिट है वहाँ से प्रारंभ करते हैं। पहले यूनिट को देखने से पहले थोड़ी सी मनोविज्ञान की चर्चा कर लेते हैं। बिल्कुल आपको सटीक नोट्स के रूप में ये कलेक्शन मिलेगा, विस्तृत कुछ भी नहीं है, और जितना विस्तृत है उन्हीं चीज़ों को बिल्कुल शॉर्ट के अंदर इस तरीके से समाहित किया गया है कि इनसे बाहर कुछ नहीं जाएगा। तो यकीन रखिए, जुड़े रहें और जोड़ते रहें। वीडियो को लाइक कर दें अभी और सभी मित्रों को सभी ग्रुप के अंदर शेयर कर दें। हम आपको बेस्ट देंगे, यकीन मानिए। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ना, आपको सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबा लेना, ताकि आने वाले वीडियोज़ की आपको सूचना मिलती रहे। चलिए शुरुआत करते हैं। बाल मनोविज्ञान, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। और कुछ महत्वपूर्ण सूचनाओं के लिए आप जो मेरा टेलीग्राम चैनल है Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से, टेलीग्राम व्हाट्सएप की तरह होता है, आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा प्ले स्टोर से, और फिर वहाँ पर Kavi Aadi Ganesh हिंदी लिखोगे तो अपना चैनल आ जाएगा। लगभग अभी छह सौ साढ़े छः सौ लोग वहाँ पर जुड़े हुए हैं। कुछ सूचनाएं वहाँ पर भी आपको मिलती रहे। कविताओं का शौक़ रखते हैं तो आदि की आवाज़ नाम से मेरा दूसरा चैनल है, उसको भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। शुरुआत करते हैं। बाल मनोविज्ञान, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। सबसे पहले हम बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं मनोविज्ञान का अर्थ। बाल विकास, बाल मनोविज्ञान को देखने से पहले मनोविज्ञान के अर्थ को जान लेते हैं कुछ चीज़ें। तो अपने एटकिंसन महोदय हैं, स्मिथ हैं और हिलगार्ड, ये क्या कहते हैं मनोविज्ञान के विषय में कि मनोविज्ञान व्यवहार तथा मानसिक क्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। मनोविज्ञान व्यवहार तथा मानसिक प्रक्रियाओं का क्या है? वैज्ञानिक अध्ययन है। कौन कहते हैं? एटकिंसन, स्मिथ और हिलगार्ड। वहीं हम बात करें psychology शब्द की, इसकी बारे में कई बार पूछा जा सकता है, तो सामान्य सी चर्चा है। psychology शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के दो शब्द साइकी तथा लोगस से मिलकर हुई है। साइकी तथा लोगस से मिलकर हुई है। लेटिन भाषा के दोनों शब्द। साइकी का हम बात करें अर्थ की तो आत्मा। साइकी शब्द का क्या अर्थ होता है? आत्मा होता है। वहीं लोगस का अर्थ होता है अध्ययन। इस प्रकार psychology का जो शाब्दिक अर्थ हुआ वो क्या हुआ? आत्मा का अध्ययन। psychology का शाब्दिक अर्थ क्या हो गया? आत्मा का अध्ययन। मनोविज्ञान की थोड़ी सी जानकारी लेंगे हम फटाफट। अब देखिए, सोलहवीं शताब्दी के अंदर मनोविज्ञान को आत्मा के विज्ञान के रूप में स्वीकार किया गया था। सोलहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को किस रूप में? आत्मा के विज्ञान के रूप में। और इसके जो मानने वाले थे वो कौन थे? प्लेटो और अरस्तु। प्लेटो और अरस्तु। सत्रहवीं शताब्दी के अंदर मन या मस्तिष्क का विज्ञान कहा जाने लगा इसे, इस रूप में इसको स्वीकार किया गया। मुख्य रूप से कौन थे? पोम्पोनोजी। पोम्पोनोजी। वहीं बात करें फिर उन्नीसवीं शताब्दी में, तो मनोविज्ञान को उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर चेतना का विज्ञान मानने लगे। प्रवर्तक या मानने वाले कौन थे? वुंट, विलियम जेम्स, वाइवस और जेम्स अली। सोलहवीं शताब्दी में आत्मा का विज्ञान, सत्रहवीं में मन या मस्तिष्क का विज्ञान, उन्नीसवीं में चेतना का, और बीसवीं के अंदर फिर बात आती है व्यवहार व अनुभूति का विज्ञान। बीसवीं शताब्दी में क्या स्वीकार किया? व्यवहार व अनुभूति का विज्ञान। और जो मानने वाले थे प्रमुख रूप से वो थे वॉटसन, वुडवर्थ और स्किनर। वॉटसन, वुडवर्थ और स्किनर। ये मनोविज्ञान का थोड़ा सा हमने अर्थ देखा। तीन चार परिभाषाएं हैं मुख्य रूप से, वो भी देख लें। इन विद्वानों ने मनोविज्ञान की क्या परिभाषाएं दी है, तो मन के अनुसार आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। मन क्या कहते हैं कि आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध, आजकल की जो मनोविज्ञान है उसका संबंध व्यवहार की जो वैज्ञानिक खोज है, व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। ये कौन कहते हैं? मन। वॉटसन ने क्या कहा कि मनोविज्ञान को व्यवहार के धनात्मक विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है। वॉटसन ने मनोविज्ञान को व्यवहार का जो धनात्मक विज्ञान है उसके रूप में परिभाषित किया है वॉटसन ने। क्रो व क्रो की हम बात करें तो इन्होंने क्या किया, मनोविज्ञान मानव व्यवहार एवं मानव संबंधों का अध्ययन है। क्रो व क्रो क्या कहते हैं, जो मनोविज्ञान है वो मानव के व्यवहार और मानव के संबंधों का अध्ययन है। मानव का व्यवहार और मानव के जो संबंध होते हैं उनके बीच का अध्ययन है। ये कहते हैं क्रो व क्रो, यानी व्यवहार करते रहो, संबंध बनाते रहो लोगों से। वुडवर्थ क्या कहते हैं, मनोविज्ञान वातावरण के संपर्क में होने वाले मानव व्यवहारों का विज्ञान है। मानव व्यवहारों का विज्ञान वुडवर्थ साहब कहते हैं ये। वहीं मैकडूगल, मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है। यथार्थ विज्ञान कहा है मैकडूगल ने। मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का क्या है? यथार्थ विज्ञान है। किसने कहा? मैकडूगल साहब ने। तो ये मनोविज्ञान के संबंध में थोड़ी सी हमने जानकारी देखी। अब आते हैं हम अपने मुख्य बिंदु की ओर, बाल मनोविज्ञान और बाल विकास का संक्षिप्त इतिहास। बाल मनोविज्ञान को पढ़ना है हमें, बाल विकास को देखना है, तो सबसे पहले थोड़े से उसके पीछे का जो इतिहास है, शुरुआत का जो इतिहास है, वहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उसकी जानकारी भी हमें होनी ज़रूरी है, आवश्यक है। तो अठारहवीं शताब्दी के अंदर, अठारहवीं शताब्दी में पेस्तालोजी ने बालक विकास का सर्वप्रथम वैज्ञानिक विवरण प्रस्तुत किया। प्रश्न पूछा जाए कि सर्वप्रथम बालक विकास का वैज्ञानिक विवरण किसने प्रस्तुत किया था, तो पेस्तालोजी ने अठारहवीं शताब्दी में। प्रश्न बन गया यहीं से। और ये विवरण क्या बेबी बायोग्राफी पर आधारित था। ये विवरण किस पर आधारित था? बेबी बायोग्राफी पर आधारित था। और उनका ये जो अध्ययन था, उनका अपना बच्चा था साढ़े तीन वर्ष का, उस पर भी ये, उस पर ही इन्होंने ये परीक्षण किया था। उनके अपने ही साढ़े तीन वर्ष के पुत्र पर किया गया था ये अध्ययन। बेबी बायोग्राफी पर आधारित था और वैज्ञानिक विवरण प्रस्तुत करने वाले थे पेस्तालोजी। आगे बढ़ते हैं। एक थे जर्मनी के चिकित्सक थे टाइडमैन, इन्होंने भी अपने ही बच्चों पर परीक्षण किया था, उनकी शारीरिक और मानसिक विकास का निरीक्षण किया और उन्होंने भी उस चीज़ को फिर ग्रंथ के रूप में प्रकाशित करवाया था। ये भी बेबी बायोग्राफी पर ही आधारित था। आगे देखिए, अब हम आगे बढ़ते हैं संक्षिप्त इतिहास के अंदर। तो 19वीं शताब्दी में अमेरिका में बाल अध्ययन आंदोलन चला। पूछा गया है, पूछा जा सकता है। 19वीं शताब्दी में अमेरिका में चला था बाल अध्ययन आंदोलन। और जन्मदाता कौन थे इसके, प्रवर्तक कौन थे बाल इस अध्ययन आंदोलन के? Stanley Hall. Stanley Hall America में 19वीं शताब्दी में। ये चीज़ें अगर इत्मीनान से सुनोगे आप तो एक बार में आपको याद हो ज-, एक बार में ही आपको याद हो जाएगी। आगे बात करते हैं। और इन्होंने ही चाइल्ड स्टडी सोसाइटी तथा चाइल्ड वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, इन दो संस्थाओं का इन्होंने निर्माण किया था, या यूँ कहें कि इन संस्थाओं की स्थापना की थी। पहली कौन सी थी? चाइल्ड स्टडी सोसाइटी, दूसरी चाइल्ड वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन। किसने किया था? स्टेनले हॉल थे इसके संस्थापक। चलिए आगे बढ़ते हैं। और जो प्रथम बाल गृह की स्थापना हुई थी, ये भी प्रश्न पूछा गया, आगे भी ध्यान रखें। प्रथम बाल गृह की जो स्थापना हुई थी वो अठारह सौ सत्तासी में हुई थी, न्यूयॉर्क में हुई थी। ये किस वजह से हुई थी? बाल अपराधियों को सुधारने के लिए प्रथम बाल सुधार गृह की स्थापना हुई थी। साथ ही वीडियो को लाइक कर दें, नहीं किया है तो, और सभी ग्रुप के अंदर सभी दोस्तों को शेयर करें, आपको बेस्ट दिया जाएगा। और CTET की अगर कोई तैयारी कर रहा है तो उसके लिए भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं। अब 19वीं और 20वीं शताब्दी के अंदर कुछ बाल मनोविज्ञान को लेकर पुस्तकें प्रकाशित हुई थी, जो पुस्तकों के संबंध में भी कई बार प्रश्न पूछा जाता, तो ये तीन चार महत्वपूर्ण है। हालांकि और भी पुस्तकें हैं, लेकिन तीन चार जो महत्वपूर्ण हैं उनका विवरण देख लेते हैं थोड़ा सा। तो ये बाल मनोविज्ञान संबंधी पुस्तकें हैं। डार्विन साहब की 1877 में biographical sketch of an infant, ठीक है। प्रेयर साहब ने लिखी 1881 में the mind of the child. Preyer साहब ने लिखी the mind of the child. Gesell साहब की 1930 के अंदर गाइडेंस, गेसेल से गाइडेंस, गे से गाइडेंस, गेसेल 1930 में guidance of mental growth, guidance of mental growth Gesell की 1930 के अंदर। पियाजे 1926 language and thought of the child, पियाजे ने क्या लिखा? Language and thought of the child 1926 के अंदर। वहीं पियाजे साहब ने 1930 में एक और पुस्तक लिखी moral judgement of child, moral judgement of child. ये थी कुछ पुस्तकें। आगे बढ़ते हैं अब बाल मनोविज्ञान और बाल विकास का अर्थ। बाल मनोविज्ञान का अर्थ क्या है, या यूं कहें कि बाल विकास का अर्थ क्या है, किन विद्वानों ने क्या परिभाषा दी वो देखते हैं। पहली यूनिट है, धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। क्रो व क्रो साहब क्या कहते हैं उन्नीस सौ अट्ठावन में, बाल मनोविज्ञान वह वैज्ञानिक अध्ययन है, बाल मनोविज्ञान वह वैज्ञानिक अध्ययन है जो व्यक्ति के विकास का अध्ययन, जो व्यक्ति के विकास का अध्ययन गर्भकाल से प्रारंभ, गर्भकाल के प्रारंभ से किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था तक करता है। तो गर्भकाल के प्रारंभ से और किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था तक ही करता है। ये कौन कहते हैं? क्रो व क्रो। आगे देखते हैं जेम्स ड्राइवर या यूं कहें ड्राइवर साहब क्या कहते हैं उन्नीस सौ अड़सठ में, सिक्सटी एट में, बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्वावस्था तक विकसित हो रहे मानव का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, ये कहते हैं जेम्स ड्रेवर साहब। आइजेक साहब क्या कहते हैं? आइजनेक साहब उन्नीस सौ बहत्तर में, बाल मनोविज्ञान का संबंध, ध्यान से सुनिएगा इस परिभाषा को, इस परिभाषा के अंदर आपको बाल विकास और बाल मनोविज्ञान की पूरा सारांश है जो निचोड़ है जो मिल जाएगा। बाल मनोविज्ञान का संबंध बालक में मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाओं के विकास से है, जो बालक की मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाएं उनके विकास से हैं बाल विकास का मतलब। इसमें क्या होता है? गर्भकालीन अवस्था, जन्म की अवस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और परिपक्व अवस्था तक बालक की मनोवैज्ञानिक विकास प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। यानी शुरू से लेकर आखिर तक की जितना भी विकास होता है उसका जो समग्र अध्ययन होता है वो बाल मनोविज्ञान बताते हैं, बाल मनोविज्ञान के संबंध में बताते हैं आइजनेक उन्नीस सौ बहत्तर में। तो ये तो हो गया बाल मनोविज्ञान, बाल विकास का अर्थ और क्या है ये परिभाषा। अब बाल विकास की जो ये विषय है, बाल विकास या बाल मनोविज्ञान को बाल विकास के रूप में ज़्यादा व्यापक दृष्टिकोण से देखने लगे, तो इसकी, इस विषय की उपयोगिता क्या है, किस किस हेतु ये काम आता है। निश्चिंत रहें, ये आखिरी बिंदु है आज की कक्षा के। आगे की जो बिंदु है वृद्धि, विकास, उनमें क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है, वो हम अगली क्लास में देखेंगे। तो बाल विकास विषय की जो उपयोगिता है, प्रमुख उपयोगिता, निम्न में से बाल विकास की उपयोगिता नहीं है, इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो देखिए, बालकों के स्वभाव को समझने में उपयोगी। अगर बाल विकास, जो ये बाल विकास और बाल मनोविज्ञान चल रहा है, अगर इसका अच्छे से अध्ययन किया जाए तो क्या-क्या सुधार हो सकते हैं। तो इसमें बालकों के स्वभाव को समझने में उपयोगी है। बालकों का स्वभाव किस प्रकार का क्या है तो उसको समझने में आसानी हो जाती है। बालकों के शिक्षण और शिक्षा में उपयोगी है ये। बालकों के विकास को समझने में सहायक है कि किस प्रकार से क्या विकास हो रहा है, कहाँ पे क्या गड़बड़ चल रही है। बालकों के व्यक्तित्व विकास को समझने में उपयोगी है, उनके व्यक्तित्व के विकास को समझने में उपयोगी है। बाल निर्देशन में उपयोगी है। इसका अगर अच्छे से समझ लिया जाए, बाल विकास को अच्छे से मस्तिष्क में बिठा लिया जाए कि क्या थ्योरी है किस बालक के विषय में, तो हम उस बालक को उस अनुसार भी निर्देश दे सकते हैं जिसकी उस समय उस बालक को आवश्यकता है। और बालकों के व्यवहार के नियंत्रण में सहायक। अगर आप परिपूर्ण है, पारंगत है, बाल विकास और बाल मनोविज्ञान को अच्छे से आपने समझ लिया है तो आप बालकों के व्यवहार में भी, उनके व्यवहार को नियंत्रण करने में भी ये सहायक सिद्ध हो सकती है। तो शुक्रिया दोस्तों, आज की कक्षा में इतना ही। आगे की कक्षा में हम बात करेंगे बुद्धि, वृद्धि और विकास की, उनकी क्या-क्या अंतर है। तो फर्स्ट यूनिट के अंदर आगे जो बिंदु है उन पर हम चर्चा करेंगे। लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और सभी को शेयर कर दें। जय हिंद, वंदे मातरम।